कनाटक के बिलोरी में बीजेपी के युवा नेता की बेरहमी से हत्या कर दी गई पुलिस ने जानकारी दी है कि बीजेपी युवा मोर्चा की पदादिकारी प्रवीन नेतारू वेलारी में एक पोल्टरी की दुकान चलाते थे वो रात में जब दुकान बन करके घर लोट रहे थे तभी पीछे से बाइक पर आये हमलावरों ने उन पर कुलहाडी से हमला कर दिया हाला कि पुलिस को अभी हत्या का कारण पता नहीं चल पाया है पुलिस मामले की जाज कर रही है वही मुख्यमंत्री बसव राजबुम्माई ने इस घटना पर दुख चता है और कहा कि हत्यारों को जल्द गिरफतार किया जाएगा वही प्रवीन का शब आज कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच उनके गाउं पहुँचा जहां उन्हें अंतिम विदाय देने के लिए हजारों लोगों का हुजुम उमर पड़ा वही करनाटर के मुख्यमंत्री बसव राजबुम्माई ने बीजेपी युवा मोट्चा के नेता की हत्या के मामले में दुख व्यक्त किया सेम बुम्माई ने कहा दक्षिन कंणर जिले सुल्या के बीजेपी कारेकरता प्रवीन नेतारू की निशन सत्या निंद नहीं है इस घटना को अंजाम देने वाले हत्यारों को जल्द गिरफतार किया जाएगा उन्हें कानून के तहट सक्त सजादी जाएगी इश्वर उनके परिवार को इस दुख को सहने की शक्ती दे ओम शांती the Kandaka police is in touch with the Kerala police SP of Mangalaur has spoken to SP Kasargood and DG I have made my DG to speak to DG Kerala and very soon all that will be traced and we'll have them we have taken this as a very serious matter at the outset it looks that it was a very pre-planned attempt and such similarities were there in other इस हत्या को लेकर बिजेपी ने कॉंग्रिस पनिशाना साथा है। बिजेपी सांसद और केंडरी मंत्री प्रहलाज जूशी ने कहा कि प्रारंबिक रिपोर्ट और मीडिया रिपोर्ट्स में इस बात की संकीत मिले हैं कि इस हत्या की घटना में SDPI और PFI के लिंक है। इन संगटनों को केरल में बढ़ावा दिया जा रहा है। करनाटक में इने कॉंग्रिस बढ़ावा दे रही है। करनाटक में हमारी सरकार एक्शन देगी और आरूपियों को गिरफतार करेगी। वाही प्रवेड की हत्या से लोग काफी नाराज हैं, सडकों पर उतर कर उन्होंने जम कर प्रदर्शन किया है। लोगों ने बेलारी और पुटूर की सडकों पर उतर कर जम कर नारे बाजी की। लोगोंने इस दोरान हमें नयाई चाहिए जैसे भी नारे लगाए। बिरो रिपोर्ट इंडिया एड